ओ भाई साहब, इस चीज के बारे में बता रहा था कि भाई मेरे को माइकल और अमांडा की फैमिली, भाई जाके देखता हूँ आखिर ये है क्या। भाई कितनी खतरनाक चीज जमीन से बाहर निकल रही है यार। मैं तो मजाक में ले रहा था, पता नहीं क्या बकवास कर रहे हैं भाई। ये लोग यहाँ पर कैंपिंग पे आए हुए थे, उन्होंने जब मिला यहाँ पर देखो ये रहे सारे लोग। अरे यहाँ पर तो काफी सारे लोग आ चुके हैं भाई। कहाँ पर है अमांडा? अमांडा कहाँ है? अरे अमांडा, अमांडा। अरे भाई तुम्हें भी पता लग गया क्या? अरे जाना तू कौन है, तुझसे की बात करूँ। अमांडा ये क्या है?
अरे मैं तो ऐसे घूमने आई थी, मुझे पता चला कि ये चीज ऐसे बाहर निकल रही है, पता नहीं क्या है, मेरे को तो लगता है कोई एलियन है।
अबे भाई साहब बड़ा तो बहुत ज्यादा है ये। अबे तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? अरे मैं एक क्रिश्चियन हूँ, मैं देखने आया हूँ। अबे ये क्या अंगड़ाई मार रहे हैं यहाँ पर? और भाई फोटोग्राफर भी पहुंच गया है यहाँ पर। ओ भाई साहब चलो यार, ये लोग तो डर ओके मैं जाके देखता हूँ आखिर है क्या। मुझे किसी चीज से डर थोड़ी लगता है क्योंकि जिम कर रहा था भाई। ओके तो यार ये तो बहुत ज्यादा बड़ा है। अबे क्या है, पत्थर है? हाँ भाई ये पत्थर है। चलो गाइस जाता हूँ इसके पास। ये है क्या, कितना बड़ा है ये? लगता है इसका फेस है, फेस है क्या है पता नहीं, पर बहुत ज्यादा बड़ा है। अरे मैं इसकी छाती पे आ गया। ओ खून, ओ अच्छा खून नहीं है ये, असल में ऐसे कुछ पानी पानी से हरा हरा पानी। ओ चलो इसके पास चलता हूँ। ओ भाई कितना ज्यादा खतरनाक है ये। अरे तो गाइस यार मैं ऊपर आ चुका हूँ। और ये क्या है? ए छी, इसके गुन गुन नहीं दिखे, मैं इसकी नाक में घुस रहा हूँ। ए छी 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 छी, पागल हो गया हूँ यार मैं भी। ओके ये शायद इसकी आंख है। ओए क्या कर रहे हो? अरे कौन बोल रहा है ये? मैं बोल रहा हूँ गॉड टाइटन। आप बात भी कर सकते हैं? हाँ, मैं धरती के अंदर कई हजार सालों से रहता हूँ। फिर आज आप क्यों बाहर निकल आए? क्या चाय वाय पीनी है क्या? नहीं, मुझे रोकना है मेरे दूसरे ईविल भाई को, जिसका नाम है रेड गॉड टाइटन। अगर वो धरती के ऊपर आ गया तो पूरी धरती को तबाह कर देगा। ए, क्या कह रहे हो कि तबाही बबाही की बात मत करो यार प्लीज। मतलब कहना क्या चाहते हो? मतलब मुझे भी बाहर आना होगा मेरे भाई को रोकने के लिए। अगर वो मुझसे पहले बाहर आ गया तो पूरे लॉस सैंटोस को तबाह कर देगा। आज शाम तक वो बाहर आ जाएगा। अरे भाई साहब तुम लोग क्यों बाहर निकल रहे हो, अपने घर पर ही रहो ना। अब बहुत हो गया बातें, मुझे बाहर निकालो जल्दी, कि इससे पहले मेरा भाई आके मुझे वापस जमीन में गाड़ दे। ऐ जी ऐ जी यार ऐसे बात मत करिए, बताइए आपके लिए मुझे क्या करना है, आपका गुलाम आपके लिए हाजिर है। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए इंसान, जिससे मैं इस धरती से बाहर निकल सकूं। अरे क्या यार, थोड़ा सा क्या मट्टी वट्टी खोदनी पड़ेगी या फिर क्रेन लेके आऊं? मूर्ख, ऐसे नहीं निकलूंगा मैं, मुझे मेरे ब्लू गॉड टाइटन भाई का खून चाहिए। हैं? खून मांगे खीर देंगे, क्या बोल रहे हो? अरे पागल, मजाक मत कर, बहुत ज्यादा जरूरी है। ब्लू गॉड टाइटन को सारी बात बता के उसका खून लेके आना है। अबे एक सेकंड, मैं सबसे पहले से बताता हूँ। अब तू पागल हो गया है क्या? यहाँ पर कोई चीज निकल रही, तू फोटो खींच रहा है, पागल हो गया कि तुम लोग? निकलो यहाँ से, निकलो निकलो। ये लोग न्यूज में सारी बातें फैला देंगे, मैं चाहता नहीं कि न्यूज वालों को पता लगा कि यहाँ पर ऐसा कुछ निकल रहा है। भाई भाई जाओ यार यहाँ से, मुझे भीड़ भड़क नहीं चाहिए यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पर हमने सभी लोगों को यहाँ से भगा दिया है क्योंकि मैं नहीं चाहता किसी को पता चले कि यहाँ पर एक गॉड टाइटन निकल चुका है। और गाइस मुझे इसकी हेल्प करनी होगी अगर मुझे रोकना है उस रेड गॉड टाइटन को जो भी आने वाला है हमारी दुनिया को तबाह करने के लिए, और मैं नहीं चाहता मेरी धरती को कोई तबाह करे। तो फिलहाल गाइस हम लोग आ चुके हैं समुद्र के पास और यहीं कहीं पर बताया है कि इसका दूसरा तीसरा भाई, पता नहीं कितने भाई, एक तो ये लोग, इनका तीसरा भाई मिलेगा ब्लू गॉड टाइटन, मुझे उसका खून चाहिए। ओके तो गाइस यहाँ पर एक बोट है, ये भाई साहब बोट के अंदर मारी सीधी मैंने छलांग। तो लेट्स गो गाइस, ये बैठ चुका हूं मैं। अब मुझे बस उस गॉड ब्लू टाइटन को ढूंढना, पता नहीं वो कहां पर होगा, बस मिल जाए तुम्हारे भाई को। तो गाइस यार अगर आप लोग चाहते हो कि लॉस सैंटोस तबाह ना हो तो पांच सेकंड लूंगा आप सभी लोगों के, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर तो सब्सक्राइब कर दो और एक प्यारा सा comment छोड़ दो यार। ओके तो गाइस फाइनली मुझे मिल चुका है ब्लू गॉड टाइटन। और भाई ये कितना ज्यादा बड़ा है यार, ये भी आखिर पता नहीं यार ये गॉड टाइटन कौन सा बॉम्बेटा खाते हैं, इनकी मम्मी जी से पूछना पड़ेगा भाई कितनी हाइट ले रखी है यार, सही में कितने ज्यादा बड़े यार। और भाई देख रहे हो ये पानी के अंदर है, मतलब इसका आधा शरीर पानी के अंदर और समुद्र कितना ज्यादा गहरा होता है। ओ भाई साहब, भाई साहब कितना ज्यादा खतरनाक है ये।
ओ छोरा, ओ छोरा कहाँ आ रहा तू?
अरे भाई ये कौन बोल रहे?
हाँ मैं बोल रहा हूँ, मैं मैं।
अरे कौन मैं? अरे बकरी है क्या? ओए ये क्या, अब मुझे तो हवा में उड़ा लिया इसने।
हाँ अब बोल क्या कह रहा है, सुनाई नहीं दे रहा मेरे को।
अरे अंकल जी मारना मत मेरे को प्लीज, मुझे डर लगा आपसे।
अरे बताओ आखिर किसने बताया तुम्हें कि मैं जाग चुका हूँ?
अरे मैं असल में आपके भाई से मिला था।
क्या मेरा भाई वो कब आया?
अरे बता रहा हूँ, चिल्लाओ मतलब आपकी आवाज बहुत ज्यादा पैनी है।
मेरी आवाज का मजाक उड़ाता है।
अरे यार प्लीज चिल्लाइए मत प्लीज, बताता हूँ। असल में मेरे को आपके वो ग्रीन वाले भाई ने भेजा है, वो जमीन से बाहर निकल रहे हैं और उन्होंने मेरे को बताया कि आपका कोई लाल भाई भी है, वो भी आने वाला है और वो हमारी धरती को तबाह कर देगा।
क्या मेरा लाल वाला भाई? अरे वो निकल गया तो मेरी पैंट फाड़ देगा।
अरे हाँ भाई, उसके बारे में वो बता रहे थे कि अपने जो ग्रीन गॉड टाइटन है ना, उनको भी जमीन से बाहर निकलना है, पर वो कहीं पर फंस चुके हैं, शायद पता नहीं उनकी टांग फंसी या पैर फंसे है। तो उन्होंने मेरे को बोला है कि मैं आपका खून लेके आऊं।
क्या मेरा खून? क्यों?
अरे मतलब उनको चाहिए, वो मुझे नहीं पता क्यों चाहिए, आपको पता होगा ना, वो आपका भाई है, मुझसे क्या पूछ रहे हो क्यों चाहिए, बस मुझे आपका खून चाहिए, उन्होंने मंगाया है और मुझे उनकी हेल्प करनी कि वो जमीन से जल्दी से बाहर निकल जाए और हमारी धरती को खत्म होने से बचा ले।
अरे तू ऐसे कैसे आवाज बदल रहा है अपनी?
अरे यार मैं इंसान हूं, मैं आवाज बदल सकता हूं ना।
अरे मेरे को भी बताइयो बाद में आके, ठीक है?
हाँ ठीक है,
मेरे को मेरी पहनी आवाज कम करनी है।
ओके ठीक है ठीक है। तो गाइस अरे ऊपर से फेंक दियो नीचे।
<laughs>
अरे यार ये तो मजाक कर रहा हूँ मेरे गैल। भाई सब बच के, वो तो मेरे को तैरना आता है वरना मेरी तो पैंट फट जाती है यार। यार ये अजीब है यार, गॉड टाइटन इंसानों के मजा ले रहा है भाई सब, मतलब मेरे मजे ले रहा है यार। ठीक है यार आज भाई जी मजे ले ले जितना ले सकता है। तो गाइस यार मैं अपनी बोट के पास वापस आ चुका हूँ। अरे ये क्या, यहाँ पर तो सी लेवल अलग ही लेवल पे यार, पानी देख रहे हो कितना ज्यादा ऊपर है भाई साहब, मेरी बोट ही पानी के अंदर डूब रही थी थोड़ी थोड़ी। तो चलो गाइस चलता हूँ गॉड टाइटन के पास और इनकी नसों में से मुझे पानी लेना है। तो लेट्स गो गाइस, इनकी नसों में से पानी लेते हैं।
अरे थोड़ा लियो, ज्यादा मत ले लियो।
अरे हाँ मतलब एक बोतल, दो लीटर की बोतल भरूंगा बस।
अरे दो लीटर तो मेरे पूरे शरीर में खून ना है।
अरे ठीक है थोड़ा ही ले लूंगा जितना आपके भाई ने मंगाया है। और भाई साहब इतनी बड़े बड़ी नसें हैं भाई इस आदमी की सही में। तो चलो गाइस मैं जल्दी से थोड़ा सा खून भर लेता हूँ। तो गाइस मैंने बोतल के अंदर खून भर लिया है।
अरे बाद में आइयो, आवाज बदलवाने मेरी।
अरे ठीक है बाद में आ जाऊंगा, आवाज बदल दूंगा, अगली वीडियो में बदल जाएगी आपके आवाज।
ठीक है।
ओ भाई साहब तो गाइस यहाँ पर मुझे मिल चुका है जो मैंने लेना था। क्या लेने आया था मैं? खून, खून लेने आया था ब्लू गॉड टाइटन का। तो फिलहाल गाइस हम लोगों को जाना है वापस अपने ग्रीन गॉड टाइटन के पास और जाके भाई उन्हें ये खून देना है। अरे कहाँ गई बोतल ये रही। भाई साहब मेरे को लगा पानी में फेंका है बोतल। तो लेट्स गो निकलते हैं। तो गाइस जल्दी से जाता हूँ मैं भाई पहाड़ों के बीचों बीच। एक तो यार देखो इसका एक भाई है पानी के अंदर और एक भाई है भाई पहाड़ों के अंदर दबा हुआ। भाई वो तीसरा भाई कहाँ से निकल के आएगा, ज्वालामुखी में से। ओके तो गाइस लो मैं आ चुका हूँ। अरे ग्रीन गॉड टाइटन मैं आ गया, आ गया। शाबाश, मेरे भाई ने कुछ पूछा तो नहीं। अरे भाई साहब उसने तो मेरी क्लास लगा दी, कुछ पूछा नहीं, वो तो क्या क्या क्वेश्चन पूछ रहा था पता ही नहीं। चलो मेरी नसों में डाल दो सब कुछ। ओके तो गाइस इसकी नसों में वो वाला खून डाल देता हूँ। ओके तो गाइस मैंने डाल दिया। वो भाई साहब देखो ये जमीन से और भी ज्यादा बाहर निकल आया। हाँ, शुक्रिया तुम्हारा, जैसे जैसे तुम मेरी मदद कर रहे हो मैं जमीन से बाहर आता जा रहा हूँ, पर मेरा एक हाथ और एक पैर जमीन के अंदर कुछ ज्यादा ही दबा हुआ है। तुम्हें कोई ऐसी खतरनाक विस्फोटक चीज लानी होगी जिससे ये सारी की सारी मिट्टी तबाह हो जाए और मैं मिट्टी के अंदर से बाहर आ जाऊं। अरे डोंट वरी, अभी आता हूँ पांच मिनट में। तो गाइस यार ऐसी चीज तो मिलिट्री में मिल सकती है। ओके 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 यार ब्रेक नहीं लगे। ओए ओ तू पागल है क्या? ओए पागल है क्या तू? अरे क्या हो गया इंस्पेक्टर? ओए तू सही में पागल लगता है मेरे को। क्या हो गया? ओए ये मिलिट्री बेस है, तेरे पापा की दुकान नहीं जो तूने गेट तोड़ दिया। अरे ठीक है ठीक है। वो धक्का कैसे दे रहा है? अरे यार आप हट ही नहीं रहे ना। ओए क्या करने आया है यहाँ पर? अरे यार आपके, अरे अरे गोली क्यों तारने हो मेरे ऊपर? ओए हल्के में मत लियो, मैं बता रहा हूँ। अरे असल में बताता हूँ, आपके इंस्पेक्टर ने मेरे को बुलाया, आपसे बड़े जनरल साहब ने, कि क्या कहते हैं कि कोई ट्रक खराब हो रही है, वो मेरे को लेके जानी सही कराने के लिए। ओए दो मिनट यहीं खड़ा रहे, मैं तेरा ट्रक चेक कर लेता हूँ, कहीं बम तो नहीं लेके जा रहा। ओए कोई बम नहीं है तेरे ट्रक में, आराम से जाइयो, कहीं गोली खा ले।
ठीक है ठीक है। तो गाइज यार यहाँ पर मेरी चेकिंग हो चुकी है और गाइज मैंने इसको पागल बना दिया कि भाई असल में कोई जर्नल मेल को बुलाया ही नहीं है यार, क्योंकि यार मेरे को जो ट्रक लेना है उसके अंदर बहुत सारी मिसाइल्स है, बहुत तगड़ी मिसाइल्स, कहते हैं ना एटॉमिक बम्स, उसके अंदर वो वाली मिसाइल्स है और वो सबसे ज़्यादा ताकतवर मिसाइल्स होती है। उसी से मैं गॉड टाइटन को बाहर निकाल सकता हूँ, ग्रीन गॉड टाइटन को। तो गाइज यहाँ पर कितने सारे पुलिस वाले हैं। ओके भाई यहाँ पर तो एक टैंक भी चल रहा है, काश मुझे टैंक ही मिल जाता, पर टैंक इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं होता जितना ताकतवर होती है एक मिसाइल। ओके तो गाइज बस तुम्हें देखना आखिर कहाँ पर है वो मिसाइल का टैंक। ओ देखो ये रही गाड़ी। ओ भाई साहब देख रहे हो इसके पीछे कितनी सारी मिसाइल्स है यार। अगर मैं इसको जाके फाड़ दूंगा ना तो भाई साहब गॉड ग्रीन टाइटन बाहर निकल जाएगा। चलो यार इसको टो कर लेता हूँ जल्दी सी। तो लो भाई साहब मैंने इसको कर लिया है टो, अब निकलते हैं यहाँ से जल्दी सी। अरे ये क्या हो रहा है? अरे ये हिल ही नहीं रही जगह से। ओ शिट, ओ भाई ये तो बहुत ज्यादा भारी ट्रक है। ओ भाई मेरा तो प्लान ही फ्लॉप हो जाएगा, मेरे को कैसे करके से निकालना होगा यहाँ से यार। वो तो बहुत ज्यादा भारी ट्रक है यार, मैं छोटी पिकअप गाड़ी लेके आया हूँ, मेरे को लगा था इसको टो करके निकाल लूंगा, पर ये तो बहुत ज्यादा भारी है यार, इसको कैसे निकालूं अब मैं बाहर। भाई अब मैं क्या करूं, मेरा दिमाग नहीं चल रहा है, मेरा प्लान फ्लॉप होता दिख रहा है, क्योंकि यार जो मिसाइल्स का वजन है वो बहुत ज्यादा है, मैं इसे कैसे बाहर निकालूं। ओ भाई ओ कोई तो हेल्प कर दो यार, अब मैं क्या करूं भाई। ओ रुक जाता हूँ यहाँ पर यार, मिलिट्री वाले आ रहे हैं। ओके तो गाइज मुझे नहीं लगता मैं इस टो ट्रक से इसको निकाल सकता हूँ बाहर, मुझे इसको ड्राइव करके लेके जाना होगा। पर गाइज मुझे कोई ना कोई बहाना ढूंढना होगा कि आखिर मैं क्या बोलूंगा उस सिक्योरिटी गार्ड को कि मैं ट्रक को खुद चला के कैसे लेके जा रहा हूँ, ये तो खराब होना चाहिए था ना। पर यार मैं क्या करूँ। ओ हाँ मेरे दिमाग में एक प्लान है, मैं उसे बता दूंगा कि मैंने ये ट्रक खुद से सही कर लिया, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत चल रहा है पर ये अब भी खराब हो सकता है। मैं अभी इसको लेके जा रहा हूँ सर्विस स्टेशन पे सर्विस करवाने, बस मेरे को अब कोई दूसरा ना रोक ले यार। भाई टैंक वैंक वाला अगर किसी ने रोक लिया तो दिक्कत हो जाएगी। ओए ओए गाड़ी रोक। अब भाई क्या हो गया? ओए तू तो यार टो करके लाने वाला था और तू कह रहा खराब है ये। ओ ये तो सही है एकदम। अरे सर जी सर जी बताता हूँ, अरे ये असल में इसका इंजन थोड़ा बहुत खराब हो रहा था, वो मैं थोड़ा बहुत सही कर दिया, पर अब भी इसमें बहुत ज़्यादा खराबी है। ओए झूठ मत बोल। अरे मैं झूठ क्यों बोलूंगा, मैं क्या करूंगा इस कबाड़े का। ओए कबाड़ा नहीं है। अरे ठीक है ठीक है, मैं इसको सही करा के आपको वापस दे जाऊंगा, ठीक है, don't worry. ओ ठीक है तू कह रहा है तो मैं बात मान लूँ तेरी, ठीक है ठीक है। ओए ठीक है बंटी। ओ बंटी नाम नहीं है मेरा, मेरा नाम सुमित है। और हाँ जो भी है टुमिट सुमित। ओके तो लेट्स गो गाइस, यहाँ से निकलता हूँ। अरे ठुक गाड़ी। ओए गाड़ी मत ठोक। ओह भाई साहब मैंने मिलिट्री बेस वालों को पागल बना दिया है और मैं यहाँ पर एक मिलिट्री का वेपन लेके आ चुका हूँ। इसके अंदर इतनी सारी मिसाइल्स है कि मैं पूरे पहाड़ को उड़ा सकता हूँ। तो लेट्स गो गाइस, जल्दी से चलते हैं गॉड टाइटन के पास और जाके भाई उनको जमीन से बाहर निकालते हैं यार। ओके ओके मैं आ गया गॉड टाइटन। शाबाश क्या लेके आए हो?
अबे दो मूली दो पालक। अबे मूली से कैसे बाहर निकालोगे मुझे? अबे मूली से थोड़ी निकालूं, कैसी बात कर रहे हो? मैं एक मिसाइल टैंक ठा के ले आया, ये आपको उड़ा देगा। ओए ये मुझे ना उड़ा दे कहीं। अरे मतलब कहने का मतलब आपको जमीन से उठा देगा, ये कह रहा हूं मैं। इतना ताकतवर भी नहीं है जो आप मर जाओगे। ठीक है तुम कह रहे हो तो मैं मान लेता हूँ। अरे आप एकदम आवाज चेंज कर रहे हो? नहीं ये मेरी ही आवाज है। ओके तो गाइस चलो यार मैं दूर चला जाता हूँ बहुत ज्यादा इस टैंक से, क्या पता मेरे चीथड़े चीथड़े उड़ जाए, इसलिए दूर चलते हैं। ओके तो गाइस यहाँ पर मैं दूर, दूर आ चुका हूँ। एक छोटा सा सूतली बम भी मैंने इसके अंदर लगा दिया था, थोड़ी देर में विस्फोट होगा। ओके चलो विस्फोट होने वाला है, वन टू थ्री गो। अरे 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 तो फट ही नहीं रहा। अबे ये तो फुस्सी निकला यार, ये तो बाहर ही नहीं निकाल पाएगा ऐसे तो क्या हो गया? ओ माय गॉड, अब हुआ ना धमाका। मेरे को लगता है कुछ गड़बड़ हो गई थी जब। ओ भाई साहब कितना खतरनाक धमाका हो रहा है। ओ माय गॉड भाई साहब कितना बड़ा धमाका है। ओ मजा आ रहा है मेरे को देखने में। डेली ऐसे धमाके करो तो मजा ही ना आ जाए जिंदगी के मुझे। ओ बेटे हाँ आखिरकार मैं बाहर निकल गया। अरे आपकी एक टांग भी अब भी मट्टी में है। उसे निकालने के लिए तुम लोगों की मदद चाहिए। अरे तुम लोगों की, जब से तो आप मेरी मदद ले मांग रहे थे ना, मतलब अपने दोस्तों की। अब सिर्फ मुझे तुम्हारा प्यार ही बाहर निकाल सकता है। जल्दी सी वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके लिख दो गॉड ग्रीन टाइटन ओपी, जिससे मैं बाहर निकल जाऊं। गाइस यार जल्दी से क्या देख रहे हो, जल्दी से यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लिख दो comment box god titan OP. ओ भाई साहब हमारे गॉड टाइटन बाहर निकल चुके हैं फाइनली। भाई साहब कितने ज्यादा बड़े हैं यार। भाई ये जमीन के अंदर कितने छोटे लग रहे थे, पर गाइस अब ये पूरा बाहर निकल चुके हैं और ये बहुत ज्यादा बड़े हो चुके हैं। नाइस। ओ भाई क्या ही खतरनाक लग रहे हैं यार। अब वो लाल टाइटन जो भी मरने वाला बेटे आ गया तू निकम्मे, वापिस धरती को तबाह करने, पर मैं तुझे रोक लूंगा।
अरे भाई तुम्हें किसने बाहर निकाला?
मैं खुद से बाहर आया हूँ।
मुझे लगा था कि तुम्हें टाइम लगेगा निकलने में, पर तुम मुझे नहीं रोक सकते। मैं पूरी की पूरी धरती को तबाह कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास जो ताकत है वो ताकत तुम्हारे पास भी नहीं है।
तो गाइज यार मस्त वाले ड्रोन शॉट आ रहे, देख रहे हो ना, मैं ड्रोन से इन लोगों की आवाजें सुन रहा हूँ और भाई क्या फोटोज आ रही है, मस्त लग रहा है। एक काम करता हूँ इंस्टाग्राम पे डाल देता हूँ।
तुम मुझे नहीं रोक सकते भाई, मैं तबाह कर दूंगा सब कुछ।
अरे ये क्या, अरे मेरे ड्रोन के सिग्नल खराब हो गए। अरे ये क्या हो रहा है, मेरा ड्रोन खराब हो रहा है। ओह शिट गाइस यार मेरा ड्रोन ही खराब हो गया। लगता है यार इनके अंदर से जो एनर्जी निकल रही है ना उसने मेरे ड्रोन का खराब कर दिया। तो गाइस इन दोनों में होने वाली खतरनाक वाली लड़ाई तो मैं निकल लेता हूँ यहाँ से, वरना मेरी ठुकाई हो जाए इनके बीच में। अगर आप लोग चाहते हैं इस वीडियो का सेकंड पार्ट लेके आऊं तो जरूर बताना comment बॉक्स के अंदर, क्योंकि यार बहुत खतरनाक वाली लड़ाई होने वाली है दोनों भाइयों में। और गाइस यार वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पहली बार बोले बैठे तो सब्सक्राइब कर देना, और हम मिलेंगे इसको नए गेम प्ले में। जब तक के लिए सायोनारा।